हेलो, आज हम बात करने वाले हैं Jamia Millia Islamia के डिस्टेंस के री एडमिशन्स को लेकर जो अपडेट आया था, ये हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो देखिए क्या अपडेट था, ये हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। जैसे कि अपडेट मैंने आप लोगों को बता दिया था, लेकिन बच्चों को कन्फ्यूज़न हो रही थी क्या अपडेट ये रेगुलर वालों के लिए। देखिए यहाँ पे आप ये अपडेट जो है लेटेस्ट नोटिस सर्कुलर में जो है चेक कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे the date for re admission distance mode के लिए था। ये जो एडमिशन था वो था डिस्टेंस मोड के लिए। जिन बच्चों ने आपको इस पर नोटिस पे क्लिक करना है, जब आप ये नोटिस पे क्लिक करेंगे तो ये नोटिस डाउनलोड हो जाएगा। तो यहाँ पे आप ये ध्यान से देखेंगे centre for distance and online education. देखिए notice, the date for re admission for all programme is extended to thirty first में। देखिए यहाँ पे साफ साफ ये जो है किसका नोटिस है, ये डिस्टेंस प्रोग्राम का नोटिस है। अब जैसे जो बच्चे रेगुलर के होते हैं, मान लीजिए रेगुलर के बच्चे होते हैं, जैसे रेगुलर का भी फर्स्ट सेमेस्टर का भी एग्जाम्स हुआ है, तो रेगुलर के जो बच्चे होते हैं उन्हें कोई भी चीज़ें नहीं करनी होती है अप्लाई करने के लिए। आपको अपडेट आपके ऑफिशियल ग्रुप में दे दिया जाता है, आपको कुछ भी नहीं करना होता है। तो जिन बच्चों को ये डाउट आ रहा था क्या री एडमिशन जो है रेगुलर के बच्चों के लिए भी है, नहीं, अभी रेगुलर के बच्चों के लिए नहीं है री एडमिशन। ये जो री एडमिशन्स का नोटिस था, ये री एडमिशन का नोटिस था डिस्टेंस प्रोग्राम वालों के लिए, ठीक है। रेगुलर के लिए जो नोटिस आएगा वो नोटिस आप जो है साइट पे आपको पता चल जाएगा, वो मैं आपको बता भी दूंगा, ठीक है। बाकी आपको आपके ऑफिशियल ग्रुप जो है बना हुआ होगा, आप लोगों को जैसे पता होगा, आपको उसमें अपडेट मिल जाएगा, सारे अपडेट आपको वहीं मिल जाएंगे, आपको अदर अपडेट जानने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। बाकी कुछ भी अपडेट्स आएगा तो मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा, ठीक है। तो ये जो नोटिस था, अब आपको डाउट क्लियर हो गया होगा, ये नोटिस डिस्टेंस वाले बच्चों के लिए है। किसके लिए? डिस्टेंस वाले बच्चों के लिए, रेगुलर वालों के लिए नहीं है, ठीक है। और ये था कोई एप्लीकेशन फॉर्म नहीं है ये, कई बच्चों को ये भी डाउट हो रहा था क्या एप्लीकेशन फॉर्म आ गए हैं, अभी नहीं, ये एप्लीकेशन फॉर्म ये डिस्टेंस वालों का भी एप्लीकेशन फॉर्म नहीं है, ठीक है। तो डिस्टेंस वालों के लिए भी ये कोई नोटिस नहीं है, कोई डिस्टेंस वालों के लिए कुछ नहीं है। तो उससे रिलेटेड कुछ भी अपडेट आएगा तो मैं आपको बता दूंगा। अभी सबसे पहले जो फॉर्म आएंगे वो एप्लीकेशन फॉर्म आएंगे जो है रेगुलर के, उसके बाद डिस्टेंस के फॉर्म आएंगे। हो सकता है साथ में भी आ जाए, पर जहाँ तक ज़्यादातर चांसेस हैं कि पहले रेगुलर के एप्लीकेशन फॉर्म आएंगे, उसके बाद डिस्टेंस के एप्लीकेशन फॉर्म आएंगे, ठीक है। तो जैसे ही एप्लीकेशन फॉर्म आएंगे आपको अपडेट कर दिया जाएगा, उसके रिगार्डिंग आपको परेशान नहीं होना, ठीक है। तो ये नोटिस अब क्लियर हो गया होगा। तो जिन बच्चों को डाउट हो रहा था क्या नोटिस जो है ये एडमिशन्स के लिए आ गया है डिस्टेंस का, तो डिस्टेंस का भी नहीं आया है। कई बच्चों को ये भी डाउट हो रहा था क्या ये रेगुलर का नोटिस है, तो नहीं, ये रेगुलर का नोटिस नहीं है, ठीक है। Thank you.